नमस्कार, मैं नवीन अटमी इंडिय लोजिस्टी टीम से, आज मैं खड़ा हूँ अपने वेरहाउस पे, जो की इस्तित है जैपरु गुडगाउं हाईवे पे धारुई एडार के पास इस्तित है चलिए आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम कोरिया से आने वाले समान को इंबाउं करते हैं तदा उसकी इंवेंटरी करके फिर आपके ओर्डर के हिसाब से आपको यहां से डिस्पैश करते हैं तो आइए देखते हैं कि कैसे इस प्रोसेस को पूरा कंप्लीट किया ज उसको हम लोग है चोपीटी और रीश ट्रक के सायता से अफलोड करते हैं और अफलोड करने के बाद हम प्रोड़क्ट को इंस्पेक्शन से अरिया मरग देते हैं जहां पर हमें यह पता चलता है कि प्रोड़क्ट की एक्चुल कॉंटिटी कित्ती रिचीव हुई है उसके प्रोड़क्ट को हम लोग अपने सीजे डर्सल के डेवलु एमस वेराउस मेंजरियम सिस्टम पे इंपुट करते हैं और साथ ही हम लोग को मिलता है पुटवे प्लास जो कि हम ने इस रजाप पर डिजाइन किया हुआ है कि जो की आपके डिमांद के अकॉर्डिंग हमें उ कुछ प्रोड़क्ट को टेंपरेचर के हिसाब से हम लोग को प्लेस करना होता है वेराउस में टेंपरेचर को कंट्रोल एरिया है जहां पे हमने मास्क रखा हुआ है आप यह देख सकते हैं यह हमारा ओफिस है जहां पे हम लोग अपना डोकुमेटेशन तर्था बाकी प्र सर रहूल को अमतित करता हूं अन्यवाद है हलो एवरिवन नमस्ते अभी हम देखेंगे कि अपने यहां पे जो पैकेजिंग और इंस्पेक्शन प्रोसेस कैसी होती है इसके लिए मेरे साथ में सीजे डारसल की टीम मिस्टर मान सिंग जी और मेरे साथ रक्षित है जो की वे आप हमें बताईए पूरी प्रोसेस पहले कि जैसे पिकर हमारे को पिकलिस देगा तो हम इसका जो वे वे उसको चैन करेंगे यहां पर एमारा स्क्रीन पर शारी सारी कॉंटिटी कितना है और और में इस्पेक्टिश कितना करना इंस्पेंग तो फिर अपनी वे नमबर 6 का जो मैटीरियल है वो टेबल पर ले आएंगे तो अब हम अपने प्रोड़क्त से इनको स्क्राइब करना शुरू करेंगे यहां पर पिकिंग कॉंटिटी दस दिखा रहा है और इंस्पेक्टिटी जीरो दिखा रहा है तो जैसी जैसी मैं आपे इंस्पेक्ट करना शुरू क परूंगा यह कॉंटिटी बनती जाइगी है अगर हमारा अगर अगर हमारे और दो अचे इसकम प्रॉडक्त स्का कॉंटिटी हांने के बास माही looking बढ़ी कि अगर मेरा प्लड़क्टर एक पीक्ट लिए आता है किसी चीज का अब मेरी शितड़ इसको पान्टिटी दूगstat तो अगर मैं इसको स्कैन करूँगा यहां पर एरर का मैसेज मेरे पास आगाएगा जैसे हमारा इंस्पेक्शन कम्ट्रीट होता है तो एक स्क्रीन पॉप अप होती है हमारे पास इसके अंदर वो बताता है कि आपको कौन सा बॉक्स क्यूज करना चाहिए तो अपनी आप ले लेगा कि यह बॉक्स दीजिरो और स्टिगर आगया तो अभी हम पैकिंग शुरू करते हैं तो अभी रभी को मारे को पैकिंग करके दिखाएंगे अभी हमारा बॉक्स हाफ फिल्ड है अभी हम इसको पूरा ताकि प्रोड़क्त हमारा डैमेज ना रहे इसलिए हम इसके अंदर शीटोर डालेंगे प्रोड़क्त है तो आपने देखा कि हमारा जो प्रोसेस वह बहुत ज्यादा फुल्प्रूफ है इसके अंदर कोई भी मिस्टेक नहीं हो सकता है कभी कॉंटिटी ज्यादा भी नहीं जा सकती कभी कम भी नहीं जा सकती और यहां पे यदी देखो होगे तो कंप्यूटर लेबल प्रिंटर इनवाइस प्रिंटर सब कुछ एक ही टेबल पर आवेलेबल है और स्रिफ इतना नहीं है यह जो कैमेरा देख रहे हो आप यह कैमेरा 45 डेस का रेकॉर्डिंग सेव करता है तो यदि आपका कोई प्रोड़क्त कम मिलता है या फिर मिलता है तो हम इस CCTV के मदद से आपका इन्फोर्मेशन जान सकते है कि इसमें क्या हुआ था तो आईए अभी इसके बाद हम डिस्पैच प्रोसेस में जाके देखते है कि डिस्पैच कैसे हो रहा है तो आभी मेरे साथ सथ सणी है जो हम है डिस्पैच प्रोसेस के बारे में बताएंगे यह देखे यहां पर एकों के साथ जो अमारा संसाइमेंट जितने भी पासर थे वो सब रेडी होके उनके गाडी में रोड हो रहे हैं तो यह इहां पर दिस्पैच होके आपके यह यह ता टोटल वेराउस प्रोसेस मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आपको यह ओनलाइन देखने का मोगा मिल रहा है यह टोटल प्रोसेस और मुझे फक्र है कि आप यह प्रोसेस देखने के बाद आपको भी बहुत जाड़ा खुशी हो रही होगी और यह हमारा वर्ड क् प्रोड़क्ट आपके घर पे बोच जाएंगे थैंक यू दन्यवाद